कि अग्या पिए अग्या शेश्क्री जरावा मैं आए हुई सभी समंग दिया नामिक बंदों कि आज के शक्तर के अध्यक्ष महुद है और में भरी सरी के श्री रवी कुमार नाजी कि आज के इस कारिकरम में मेरे ही तरह उपस्तिक एक और मख्वत्ता श्री चंजिखां रांग बेदेजी और आज के शक्तर में आने वाले एक और मख्वत्ता श्री लिए प्रेचल सान राए है मैं बहुत आवारी हुए आयोजिन समीति का जिनोंने मुझे यहां अभूत की आख और गेट कराग भीपिंग का विशेष हमारी शेष्टरी समाज को कितना भूपत आयक है उसके बाजाने आख करने का मोता जिया है मैं सबसे पहले भाई श्री अभी राना का बहुत आवारी हुए जिनके विशेष आख रहका मैं आपके बीच में हरिक ज्यार से आखाता और उनी के साथ दॉक्टर चौजरी का बहुत आखाता कि उन्होंने बार बार फोन करके मुझे यहां आने के लिए प्रेरिश किया डॉ फिर्लों के विशेष आखे और प्रेंबरे विव्यो्टर रम्याम के भी ना सना, अपने भारत देट की सर्कार मैं सन 1995 में एक गयटगरार नाम की अंदर राश्ट्रीत संदी की इस संदी को भारत सरकार ने जब किया था, उस समय हमारे देश के प्रहान मत्सरी थे शिरी पीवी नर्सिंवराव, और हमारे देश के बिक्टमत्मिन थे डॉक्तर मन महुंसरी इस समय संदी को लगे हुए, इस्थातिफ हुए, चाली हुए, करीद करीद तेरे वर्ष हो गया और तेरे वर्ष के बाद यह संदी आज जहां कर पहुँची है, तो भारत में प्रहान मत्री हैं, डॉक्तर मन महुंसरी और प्रिमिन अस्थिंवरावस और इस वासी हो चुके है, जब यह संदी हमारी सरकार में किया गैट कर आटी, तो हमारे देश की संसद में, हमारी सरका में कुछ महीती देती, और उसमें से एक महीती यह थी, कि यह जो संदी हो रहे है, गैट कराजी, इससे हमारे शिक्तरी समाज को बहुत फाइदा होता, हमारे देश के बरतमान में जो बित्यमंत्री हैं, और संदी के समय में जो वाने के मंत्री थे, उनका नाम है शिक्तरम में, संसत में एक जयत्मरी को अे बयान दिया था, और यyl应ी सोग अंचाइनवा है, और ये कहा था, कि इस संदी के लाओ होने से भारत के सिष्कारी समाज को बहूत लाओ कृत लाओ होगा, इतना लाओ होगा कि हमारे शिक्तरी समाज अभी श्रिमंत्त हो जाया भारत की शेती का जो विकास दर है वो कम से कम आठ से दस टका हो जाए और एक माहिती दी गई थी वो ये कि ये संदी लागू होने से गेट करार लागू होने से भारत के शेतकरी समाज को डॉलर बहुत जादा मिलेगा विदेशी मुद्रा में उनकी आमंदनी बहुत बढ़ जाएगी और विदेशी मुद्रा हमारे भारतवासियों को शेतकरी समाज को जास्ती मिलेगी तो शेतकरी समाज की गरीबी सब खतम हो जाएगी ऐसे करके इस संदी के बारे में और भी बहुत माहिती दी गई थी भारत का विदेशी व्यापार बढ़ेगा और भारत का विदेशी व्यापार बढ़के कम से कम 200 अबज डॉलर को क्रोस कर जाएगा विदेशी मुद्रा भंडार बहुत बढ़ जाएगा भारत एक श्रीमन्त और उद्योगिक देश हो जाएगा संपुन दुनिया में भारत की जैजेकार हो जाएगी ऐसी बहुत सारी माहिती देकर ये संदी हमारी सरकार में की थी अब ये संदी किये हुए लगबग तेरे वर्ष हो गए और संसत के बाहर भारत के लोगों को ये कहा गया था कि गेट करार लागू होने से शेती को और शेतकरी समाज को बहुत फाइदा होगा शेती का जो विकास दर है वो आठ से दस टका हो जाएगा और शेतकरी समाज श्रीमंत हो जाएगा और हमारे देश के शेतकरी समाज द्वारा जो उत्पन शेती की वस्तुएं हैं उनको बाजार में बहुत अच्छा भाव मिलेगा और अंतराश्ट्री बाजार पेट हमारे लिए खुल जाएगा हमारा जो भी शेती का उत्पन खराब हो जाता है अरवर्ष वो पूरे दुनिया के बाजार में बिकने लगेगा ऐसी सारी अच्छी अच्छी बाते करके गैट करार को हमारी सरकार ने सही किया था अब गैट करार सही हुए लगबग तेरे वर्ष हो गए है तेरे वर्ष के बाद की इस्थती के बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि जो सरकार ने कहा था अब वो तेरे वर्ष के बाद कहा तक पहुँचा है तो पहली माही ती जो मैं आपको देना चाहता हूँ वो ये कि भारत सरकार ने जो शेती की विकासदर की बात की थी कि 8 से 10 टका हो जाएगी गैट करार लागू होने के 13 साल के बाद हमारी शेती की विकासदर अब सिर्फ 4 टका के आसपास है और आपको जानकर ये दुख होगा कि जिस दिन गैट करार को सही किया गया था 1 जनवरी 1995 को उस दिन हमारी शेती की विकासदर 4.8 टका थी अब शेती की विकासदर 4 टका रह गई है माने गैट करार लागू होने के 13 साल में शेती की विकासदर कम होई है बड़ी नहीं दूसरी एक माहिती दूँ कि जब गैट करार सही हुआ था 1995 में तो हमारे देश में ऐसी एक भी खबर नहीं थी कि शेतकरी समाज को आत्मत्या करनी पड़ती है गैट करार लागू होने के अब 13 साल में हमारे देश के शेतकरी समाज के हजारों हजारों शेतकरी आत्मत्या कर रहा है हम जहां विधर्ब में रहते हैं विधर्ब में तो शायदी कोई जिला बचा होगा अमरावती है फिर बरधा है फिर बुलड़ाना है फिर गर्चिरोली है विधर्ब के तो सारे जिले एक भी जिला ऐसा बाकी नहीं है जहां शेदकरी समाज की आत्मत्या नहा हुई हो और इस विधर्ब का एक बड़ा प्रतिनिधी समाचार पत्र है देशोननती देशोननती ने तो बाकाइदा एक मुहिम चला रखी है कि जब भी कोई शेदकरी आत्मत्या करता है देशोननती वो अखवार है जिसके प्रत्रफम प्रश्ट पर उसकी खबर चपती है और वो काट-काट कर मैं रखता रहता हूँ अभी तक हजारों शेदकरी आत्मत्या की ख़बर देशोननती के माद्यम से मेरे जैसे पाटकों को मिली है और ये आत्मत्या हमारे शेतकरी समाज की विदर्ब में हो रही है ये सिर्फ विदर्ब में नहीं है आंदर प्रदेश में भी शेतकरी समाज की आत्मत्या हो रही है करनाटक में भी शेतकरी समाज आत्मत्या की रास्ते पर है केरल में तमिल नाडू में भी शेतकरी समाज आत्मत्या की रास्ते पर है भारत के बारे से जादा राज्यों से शेतकरी समाज के आत्मत्या करने की खबर मिलती है बारे से जादा राज्यों में शेतकरी आत्मत्या कर रहे हैं बड़ा दुख है और अफसोस है और ये शर्मनाख है कि गैट करार जब साइन किया गया, गैट करार जब इस देश में लाया गया एक जनवरी 1995 से उस समय तक हमारे देश में शेदकरी आत्मत्या की खबरें ना के बरावर की अब गैट करार लागू होने के 13 साल में शेदकरी स समाज की आत्मत्या के प्रश्णों पर परेशान होकर हमारे देश के प्रधान मंत्री को विधर्व की यात्रा करनी पड़ी थी और सेवा ग्राम में आकर दो दिन रुखना पड़ा था शेदकरी समाज के प्रश्णों को समझ लेके लिए संसद में इतनी बार हंगामा हो चार शम्लबाइक टक्का से अफ चार टक्का पर आगया है और अगले एक साल का हमारे लोगों का अनुगान है और तकास्टियों का बीच में रखना चाहता हूँ गेट करार लागू होने के बाद भारत के शितकरी समाज और साधरन लोगों पर उसका क्या फरक पड़ा है क्या अंतर आया है उसके लिए एक सर्वे हुआ हमारे देश में एक बहुत बड़े अर्थतग्य हैं बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं उनका नाम है प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता वो हमारे बरतमान प्रधान बंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग के बहुत खास मित्र है और भारत देश में बहुत समय तक उचे पदों पर रहे हैं जब श्रीमती इंद्रा गांधी इस देश में प्रधान मंतरी हुआ करती थी तो प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता लोक सभा के सौरी हमारे देश के योजना आयोक के उपाध्यक्ष हुआ करते योजना आयोक का अध्यक्ष π्रधान मंतरी होता है उसके ठीक नीचे उपाद्यक तो प्रफिसर अरजुन सेन गुपता योजना आयोक के उपाद्यक्ष रह चुके हैं बहुत बड़े अर्थतग्ये हैं बंगाल के बहुत समय तक वित्य मंतरी रहे हैं ऐसे एक विद्वान व्यक्ति ने भारत सरकार का एक सर्वेक्षन पूरा किया है 2006 जून में वो सर्वेक्षन छपा है और उससे ये उन्होंने एक महीती निकाली है कि गेट करार लागू होने के बाद भारत के साधरन लोगों की स्थती और विशेश रूप से शेतकरी समाज की स्थती बहुत खराब होई है उन्होंने कुछ आंकड़े दिये हैं उन्होंने बताया है कि गेट करार लागू होने के लगबग बारे साल में भारत के साधरन लोगों की गरीबी बहुत बड़ी है साधरन शेतकरी की गरीबी बहुत बड़ी है और उन्होंने गरीबी के आंकड़े दिये हैं मेरे जैसे आदमी को हैरानी होती है सारे देश को हैरानी है 84 कोटी लोग इस समय गरीबी की रेखा के इतने नीचे हैं कि जिनके पास एक दिन में खर्च करने के लिए 20 रुपया नहीं है गेट करार लागू होने के बाद की ये स्थति है 84 कोटी भारतवासी एक दिन में 20 रुपय खर्च नहीं कर सकते आप जड़ा सोचिए 115 कोटी का हमारा देश है 115 कोटी में 84 कोटी लोगों के पास एक दिन में खर्च करने के लिए 20 रुपया नहीं है इसका सीधा मतलब है 84 कोटी लोगों की एक दिन की आमंदनी 20 रुपय से कम है और प्रफिसर अरजुन सेन गुपता की रिपोर्ट को ही आगे मैं बता रहा हूँ कि 50 कोटी लोगों की तो एक दिन की आमंदनी 10 रुपय से कम है और ये पिछले बारे तेरे साल में बहुत तेजी से हुआ है गरीबी बहुत तेजी से बढ़ी है फिर हमारे देश के प्रफिसर अरजुन सेन गुपता की ही कमेटी की रिपोर्ट है वो ये कहते हैं कि गेट करार लागू होने के बाद छोटे छोटे जो उद्योग धंदे हैं छोटे छोटे जो रोजगार करने के काम होते थे वो बहुत तेजी से कम हुए हैं छोटे उद्योग धंदे रोजगार देने वाले सारे तंत्र धीरे धीरे खतम हुए और एक दो माहिती देता हूँ गैट करार लागू होने के बारे साल में हमारे देश का शेती का जो निर्यात है वो बहुत तेजी से गिरा है हम जो शेती का निर्यात करते थे 1995 में उस निर्यात से हमारी जो कुल आमंदनी होती थी आज वो आमंदनी हमारी 20 से 25 टका कम हो चुकी शेती से होने वाली आमंदनी और ये आमंदनी कैसे कम हुई है 1995 में जब ये गेट करार लागू हुआ था तब एक डॉलर 36 रुपई का था अब गेट करार लागू हुए लगवग 12-13 साल हो गया अब एक डॉलर लगवग 50 रुपई के बराबर है तो हमारा मतलब क्या हुआ कि पहले हम शेती का कोई भी वस्तु 36 रुपई का बेचे तो हमें एक डॉलर की इंकम होती थी अब 2009 में शेती की 50 रुपई की वस्तु बेचते हैं तब एक डॉलर की इंकम होती है मानि वस्तू हमारी जास्ती जाती है डॉलर हमारे पास उतना ही आता है जो 1995 में आता था अगर आप इसको टक्केवारी में निकालेंगे तो 36 रुपए डॉलर से अब 50 रुपए डॉलर हो गया लगबग डॉलर की पोजीशन में 25 से 30 प्रतिशत की गिरावट आई है और यही गिरावट हमारे शेती से होने वाली आमंदनी में भी आई है और इसी गिरावट के कारें हमारे शेतकरी समाज को गरीबी और ज़्यादा आई है अब आपके मन में एक प्रशन आएगा कि गेट करार लागू होने से ये शेतकरी समाज और शेती को नुकसान हुआ कैसे मैं आपको एक छोटी सी माहिती देता हूँ गेट करार की बहुत सारी शर्तें है गेट करार का मैंने बहुत अभ्यास किया लगबग 10-12 साल और उस अभ्यास के बाद सारे देश में मैंने दस हजार से ज़्यादा व्याख्यांग दिये गेट करार पर गेट करार एक अंतरराश्ट्री यह समझोता है जिसमें 155 देशों ने सही किया है इसमें से 20 से 25 देश हैं जो बहुत श्रीमन्त हैं जैसे अमेरिका है जैसे कनड़ा है जैसे ब्रिटेन है जैसे फ्रांस है जैसे जर्मनी है जैसे स्वीडन है ऐसे 20 से 25 देश बहुत श्रीमन्त हैं जो गेट करार में सही किये हैं और बाकी के 125 देश बहुत गरीब है बहुत गरीब देशों में जैसे बोत्सवाना एक देश है बहुत ही गरीब देश है अफरीका का देश है बहुत ही गरीब है वहाँ तो पूरे देश की सकल आमंदनी की जब बात की जाती है तो एक आदमी की आम अंदनी रुपए में जब गिनी जाती है तो डेड़ से दो रुपए से कम पढ़ती है उनके आँ तो बहुत स्वाना है अफरीका के छोटे-छोटे देश है नाइजीरिया है सोमालिया है एथियोपिया है फिर उसके बाद लेटन अमेरिका के देश है ब्राजील है, मेकसिको है, चिली है कोस्टारिका है, कोलंबिया है फिर और साउथ इस्ट एशिया के देश है तो 125 देश तो बहुत गरीब है और 25 देश हैं जो बहुत श्रीमन्त है उनकी श्रीमन्ताई का अंदाजा आप लगा सकते हैं अमरीका जैसा श्रीमन्त देश अपने शेतकरी समाज को धर वर्षी 400 अबज डॉलर की सबसिडी देता है 400 अबज डॉलर 400 बिलियन डॉलर 400 अरब डॉलर अमेरिका की सरकार अपने शेतकरी समाज को मेरे पास एक अरव एक डॉलर का उत्पन है। अमेरिका का कोई शेतकरी एक डॉलर का उत्पन अगर अपने शेत्म करता है, तो अमेरिका की सरकार उस एक डॉलर के उत्पन को अमेरिका से शेतकरी से चार सो देकर खरीद लेती है। चारसो डॉलर दे के खरीद लेते हैं एक डॉलर का उत्पन वो चारसो डॉलर दे के खरीद लेते हैं माने शेतकरी को उत्पन से चारसो पट जास्ती मुनाफ़ा वो दे देते हैं अब वो उत्पन को फिर वंतराश्री बाजार में विक्री करते हैं और उस बिक्री के कारण वो सस्ता हो जाता है क्योंकि सरकार के पैसे बहुत लग गए हैं उसमें तो अमेरिका के शेतकरी का जो शेत उत्पन है वो अंतरश्री वजार में बहुत सस्ता आके बिखने लगता है भारत में इसका उल्टा होता है भारत की सरकार शेतकरी को सबसीडी तो देती नहीं है मानने शरत जोशी के हिसाब से अगर कहूँ तो निगेटिव सबसीडी देती है शेतकरी संगटन वाले यहां बैठे हैं उनके हिसाब से को उन्हों का बड़ा अच्छा कैलकुलेशन है कि सबसीडी तो देती हैं निगेटिव सबसीडी है हमारे यहां माने शेतकरी से उल्टा खीच लेती है हमारी सरकार शेतकरी को तो देती नहीं है तो यहां के शेतकरी को तो कोई खास सवसीडी है नहीं और अमेरिका के शेतकरी को 400 अवज डॉलर साल की सवसीडी है आप सोचेंगे कि इतने असंतुलित जमाने में कैसे शेतकरी खड़ा रहे हमारा शेतकरी शेती करता है करज लेता है बैंक से करज लेता है बैंक के बाद उनकी सहकारी पतसंस्थाओं से करज लेता है सेकारी पत्संस्ताओं का कर्द 14-15 टक्का के ब्याज पर पढ़ता है बैंक का कर्ज भी 7-8 टक्का के ब्याज पर पर पढ़ता है और अमेरिका का शेतकरी जब कर्ज लेता है बैंक से तो उसको ब्याज ही नहीं देना पढ़ता है और उनके यहां तो निगेटिव ब्याज होता है माने सरकार अपनी तरफ से शेतकरी को मदद करती है तो अमेरिका का शेतकरी बिना ब्याज के करज लेके शेती करता है भारत के शेतकरी को ब्याज भरके शेती करनी पड़ती है ब्याज देनी पड़ती है अपने करजे पर और भारत का शेतकरी सबसे जास्ती ब्याज देता है करजे पर जो कोई नहीं देता है इस देश में अभी 3-4 साल पहले तक तो भारत के शेतकरी को 14 टक्का का ब्याज था हमारे देश में और सहकारी पत्संस्थाओं में तो 18-20 टक्का का ब्याज था और अगर प्राइवेट मनी लेंडर से वो कर्ज लेता है तो ब्याज का दर 100 टक्का भी हो सकता है 1500-200 टक्का भी हो सकता है तो भारत का शेतकरी बहुत जादा ब्याज लेके बहुत जादा ब्याज दे के कर्ज लेता है अमेरिका के शेतकरी को ब्याज ही नहीं बरना पड़ता भारत का शेतकरी अपनी वस्तुएं सरकार को बेचता है तो सरकार अंतराश्ट्री बजार भाव से भी कई बार सस्ती कीमत पे खरीदी कर लेती है वहां भी सेथकरी मार खा जाता है फिर अंतराश्री बजार में अमेरिका की सरकार अपनी सेथकरी को एक्सपोर्ट सबसिडी देती है और भारत की सरकार ऐसी कोई सबसिडी नहीं देती है तो अंतमे निरने क्या आता है अंतमे फैसला जहां जाता है या बात जहां जाके रुकती है वो ये कि बारत के शेतकरी का माल अंतराश्री बजार में जाते जाते महंगा हो जाता है क्योंकि यहाँ ब्याद जादा देनी है सरकार की तरफ से एक्सपूर्ट सबसिडी भी नहीं है और सरकार को शेतकरी समाज की अगर टोटल सबसिडी है तो वो निगेटिव है इन तीनों बातों से मिलकर भारत के शेतकरी का कोई भी उत्पन अंतराश्री बजार में महंगा होता है और अमेरिका और कनाडा और यूरोप के शेदकरी का उत्पन अंतराश्री बजार बजार पेट में सस्ता होता है अब सस्ता उत्पन नहें तो जास्ती विकेगा महिंगा उत्पन नहें तो कम विकेगा यही चक्कर में भादकर भारत के शेतकरी समाज की वस्तुवाइं अंतराश्टी बजार में कम बिखती है और फिर अंतराश्टी बजार में जब शेतकरी समाज की वस्तुवाइं कम बिखती है तो उसका दोनों तरफ रिनात्मक प्रवाव आता है पहला तो माल कम जाता है दूसरा शेतकरी को आमंदनी कम होती है इसके विपरीत दूसरे देशों के शेतकरी को जब जादा सबसिडी वाला माल भारत में आके बिखता है क्योंकि डबलू टियो की एग्रिमेंट की शर्तों के अनुसार कोई भी देश के शेती का माल किसी भी देश में जाकर आसानी से बिखेगा तो अमेरिका का शेत उत्पन भारत में आके बिख सकता है यूरोप का शेत उत्पन भारत में आके बिख सकता है तो अमेरिका और यूरोप के देशों की कापुस आके भारत में बिखना शुรू हो गई है अब अमेरEEका की कापुस और यूरोप की कापुस भारत में आकर बिखती है तो ईसका बाजार भाव बंध 1500 रुपई, 1600 रुपई कुंटल के आस्पास होता है और भारत के शेतकरी समाज की जो कापुस होती है खराब से खराब कापुस सत्रे सो अठारे सो रुपई कुंटल की होती है तो भारत की शेतकरी की कापुस महंगी और अमेरिका के शेतकरी की कापुस सस्ती तो भारत के बजार में भी अब विदेशी कापुस जास्ती बिकती है तो कापुस उत्मन करने वाले शेदकरी समाज की कापुस कम बिकती है एक तो अंतराश्री बजार में भाव कम मिलता है दूसरे अपने ही देश के बजार में कापुस कम बिकती है दोनों का ही दुश्परिणाम यह होता है कि कापुस उत्वन्द करने वाले शेतकरी को आमंदनी कम होती है और वो आमंदनी उसके खर्चे से भी कई बार कम होती है तो बैंक का खर्चा इतना बलागत बढ़ जाती है कि वो करजे में डूब जाता है और अन्त में आत्मत्या करने के लिए मजबूर हो जाता है हमारे देश में टाटा इंसिट्यूट ने एक रिसर्च कराया सर्वे कराया विधर्व शेतकरी समाज की आत्मत्या के विशे तो उसमें पता चला कि बहुत सारे कापुस उत्पन्द करने वाले विधर्व के जो शेट करी है उनका जो कापुस उत्पन्द का खर्चा है उससे कम कीमत पर उनकी कापुस बिख रही है बजाए खर्चा आता है सत्रे सो रुपई कुंटल खर्चा आता है अठारे सो रुपई कुंटल और कापुस बिक्ति है पंद्रे सो रुपई कुंटल जोदे सो रुपई कुंटल साड़े तेरे सो रुपई कुंटल ऐसी इस्तिती हमारे यहां है और एक समय क्या आता है कि जब आप खर्चा जादा करें शेती में और उत्पन आपका नाब के उस भाव से जिस भाव का खर्चा आपने किया तो हर समय आप घाटे और घाटे की शेती करें और घाटे की शेती के पूरती करने के लिए बैंक से करजा लें और बेंक के करजे को ब्याज देने के लिए करजा लें फिर करज का ब्याज और ब्याज का करज ये ही चक्कर में किसान आत्मत्या कर ले ऐसी हालत हमारे यहां है दूसरी एक समस्या गेट करार के बाद जो हमारे यहां पैदा हुई कि जब से परदेश के शेत उत्पन भारत के बजार में आसानी से बिकने लगे हैं हमारे शेत करी ने उन उत्पन को करना ही कम कर दिया है आपको सुनके अफसोस होगा और मुझे बहुत दर्द है ये कहते हुए कि भारत के बाजार पेट में मलेशिया की दाल बिकती है सफर चंड जिसको हम कहते हैं एपल भारत के बाजार पेट में न्यूजी लेंड का केला भिक रहा है माने दुनिया बरके हजारों शेत वस्तुएं क्रशी वस्तुएं भारत के बाजार में आके भिकने लगी है अब जिन वस्तुएं को अपना शेतकरी उत्वन करता था वही वस्तुएं जब विदेशों के बाजार से आकर अपने बाजार में बिकने लगेंगी तो बारत के शेतकरी के लिए बाजार कम होता गया और बाजार कम होता गया तो फिर शेयतकरी को आमंधनी में कमी आ गई और फिर वो आमंधनी की कमी शेयतकरी की गरीबी को बढ़ा गई आस से 10-12 साल पहले हम ये कलपना नहीं कर सकते थे कि भारत के बाजार में चाइना का लेसून मिलेगा इरान का अलू मिलेगा अमरिका का सफरचन्द मिलेगा न्यूजिलेंड का केला मिलेगा या मलेशिया, इंडोनेशिया जैसे देशों की डाले मिलेंगी एक चोटा सा देश है हमारे पडुस में बर्मा उसकी सबसे जादा डाल आके यहां बिकती है अरहर की दाल, मुंग की दाल, उड़त की दाल, चन्य की दाल, बर्मा जैसे देश की अंदा दूंद बिकती है और समस्या क्या आती है भारत के शेतकरी की दाल का भाव 3500 रुपई कुंटल तो बर्मा की दाल का भाव 2700 रुपई कुंटल 2800 रुपई कुंटल अब 3500 रुपई कुंटल भारत के शेतकरी की डाल 2700 रुपई कुंटल बर्मा की डाल तो हमारे देश के जो व्यापरी हैं उनको मुनाफ़ जासती चाहिए तो वो क्या करते हैं बर्मा की डाल खरीदते हैं अंदा धुंद बेशते मैं कल जलगाओं में था यहां आने के लिए मैं कल जलगाओं से ट्रेन पकड़ा था सॉरी सबेरे जलगाओं से ट्रेन पकड़ा था कल राच जलगाओं में रुका था आप जानते हैं जलगाओं बहुत बड़ा बजार है डाल का मेरे एक बहुत नजदी की दोस्त हैं जो दाल की प्रोसेसिंग करते हैं मूं की दाल की प्रोसेसिंग करते हैं मैंने कल उनसे पूछा क्या हाल है बजार का तो उन्हें राजी भाई दो धाई साल हो गए हैं हिंदुस्तान की मूं की दाल बजार में नहीं है दो धाई साल हो गए मैं बोला फिर किसकी है तो उनने का सारी मूं की डाल बर्मा से आकर बिक रही है तो मैं बोला धाई तीन साल पहले क्या होता था तो वो बोल रहे थे कि धाई तीन साल पहले उत्तर प्रदेश की डाल आती थी यहां पर बिकने के लिए बिहार की डाल आती थी यहां पर विकने के लिए बंगाल की डाले आती थी विकने के लिए उत्तराखंड की डाले आती थी विकने के लिए ढही थी इन साल से डाले ही नहीं नजर आ रही है हिंदुस्तान की सारी बर्मा की डाल आती है विकने के लिए तो मैंने उनसे पूछा, अगर बर्मा की Deutschland आ रहे है, बिकने के लिए जलगाओं में, तो फिर जलगाओं में बाकी भारतवासीों की दाल नहीं बिकरी, तो उनकी दाल का क्या हुआ, वो कहीं दूसरी जग बेच रे हैं, तो उनका बेच नहीं रहे हैं, दाल पैदा करना ही बंद कर दिया है उन्हों हमारे देश के हजारों नहीं लाखों लाखों शेतकरी जो धाई तीन साल पहले तक दाल पैदा करते थे उन्होंने धाई तीन साल से दाल पैदा करना ही कम कर दिया है और सरकार अब चिंता कर रही है कि डाल का छेतरफल इस देश में गट रहा है अब शेतकरी कहते हैं हम क्या करें हमारी डाल को भाव नहीं है विधेशी डाल 2700 रुपए कुटल में बियापरी खरीद लेता हमारी कौन खरीदेगा 3500 रुपए कुटल में तो वो कहते हैं भाव नहीं है तो दाल पैदा करना कम कर दिया इसी तरह की स्थती तिलहन के छेतर में है तिलहन हिंदुस्तान के शेत बजार में इस समय सबसे ज़्यादा विदेशी तेल बिकरा है आप सभी जानते हैं कि एक मलेशिया नाम का छोटा सा देश है उस देश का एक तेल है जिसका नाम है पामोली तेल वो पामोली तेल सबसे ज़्यादा भारत के बजार में है सबसे ज़्यादा एक दो टन नहीं लाखों टन में हैं करोडों टन में हैं पामोली तेल जो भारत के शेत बजार में आ गया अब पामोलीन तेल आके बिकने लगा अब पामोलीन तेल का भाव भारत में आके पढ़ता है 20-22 रुपई लीटर और शेतकरी समाज जो उत्पन करके तेल देता है वो है 40 रुपई लीटर अब भारत का शेतकरी सरसों का तेल करे 40 रुपई लीटर नारियल का तेल करे 60 रुपई लीटर तिलहन का तेल पैदा करे 90 रुपई लीटर तो भारत में 40, 60 और 90 रुपई लीटर के आसपास तेल का भाव है और विदेशी पाम तेल मिलता है 20 से 22 रुपई लीटर तो सारे भारतवासी जो तेल बनाने वाले उद्योगपती हैं वो सब पामुलीन तेल धडल ले से लाखों लाखों टन में इंपोर्ट कर रहे हैं और उस पामुलीन तेल को भेड़ सेड़ करके मिलावट करके आपको बेच रहे हैं आप बाजार से डिबबबंद जितना भी तेल लाके खाते हैं वो सब पाम तेल हैं और आपको सुनकर हरानी होगी चार-पांच साल पहले तक इस देश में ऐसा कानून था कि पाम तेल किसी भी दूसरे तेल में मिलाके नहीं बेचा जा सकता गेट करार और डबलू-टि-ो के दबाओ में अब कानून ऐसा है कि पाम तेल किसी भी तेल में मिलाके बेचा जा सकता है अब पाम तेल आ गया वो वेजिटेबल ऑइल के साथ मिलाके बेचा जा रहा है आप बाजार से तेल खरीद के लाते हैं इसी भी नाम का तेल करीदो रिफाइंड तेल के नाम से और डबल रिफाइंड तेल के नाम से बजार में जितना भी तेल मिल रहा है वो सब पामोलीन तेल है अब पामोलीन तेल हम खा रहे हैं शेतकरी समाज खा रहा है क्यों? क्योंकि शेतकरी समाज जो तिलहन पैदा करके बेचता था शेतकरी समाज जो सरसो का तेल पैदा करके देता था या नारियल का तेल उसको भाव नहीं है तो उन्होंने तिलहन पैदा करना कम कर दिया है तो भारत में तिलहन का छेतरफल भी लगाता रगटता चला जा रहा है डाले पैदा करना कम कर दिया, तिलहन पैदा करना कम कर दिया, तेल का उत्पन इस देश में कम हो गया, तो विदेशों से पाम तेल आकर बिखने लगा, अब वो पाम तेल के दो दुश परिनाम है, एक तो जो शेतकरी नारियल करते थे, जो शेतकरी तिल पैदा करते थे, जो दरसों पैदा करते थे उनको नुकसान दूसरा नुकसान देश के खाने वाले लोगों को जो पाम तेल खाएगा मैं आपको स्टाम पेपर पर लिखके देखा हूं देता हूं तुरंत हर्ट अटेक से मर जाएगा क्योंकि पाम तेल के बारे में सारी दुनिया के जो रिसर्च हुए हैं वो ये बताते हैं ये डॉक्टर चौधरी के लिए मैं कहता हूं कि पाम तेल में सबसे ज़्यादा ट्रांस फैट्स हैं सबसे ज़्यादा और ट्रांस फैट्स वो फैट्स हैं जो कभी भी बाड़ी में होते हैं किसी भी टेंपरेचर पर डिजॉल्व नहीं होते हैं और ट्रांस फैट जब बाड़ी में डिजॉल्व नहीं होते है तो फैट बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है और आपने सुना में ऐसे भहेंकर दुष्परिणाम होते हैं डाइबिटीज बढ़ती है हाइपरेटेंशन बढ़ता है जिसको बीपी आप कहते हैं हरट अटेक आता है ब्रेन हैम्रेज हो जाता है ऐसे खतरनाक रोग जिनमें शरीर का हमेशा के लिए भढ़ेंकर दुष्परिणाम हो जाए या हमारे शरीर का बहेंकर नुकसान हो जाए ऐसे रोग भी सारे के सारे पाम तेल के दुष्परिणाम ही है पाम तेल दुनिया में कोई नहीं खाता भारत को छोड़ कर मलेशिया जिस देश से पाम तेल भारत में आता है तेल का बजार पूरी तरह से अब विदेशियों के कब्जे में चला गया। तो एक तरफ अपना शेतकरी नुकसान पाता है, दूसरी तरफ लोगों को भी तकलीफ आती है। और इसी तरह गेट करार की एक खतरनाक शर्त ने हमारे देश को एक और बड़े खतरे में डाल दिया। हमारे देश में पहले एक कानून था कि जो बीज होता है, सीड्स जो होता है, वो सीड्स पर किसी का पेटेंट नहीं हो सकता। क्योंकि भारत में ऐसी माननिता रही है कि ये जो बीज है वो भगवान की देन है प्रकरती की देन है इश्वर ने बनाया परमपिता परमात्मा ने बनाया इसको आदमी ने नहीं बनाया तो इसलिए ये माना जाता है कि बीज जो होता है सीड्स जो होते है वो परमपिता परमात्मा की देन है इश्वर की देन है उसपर मनश्रिक अधिकार नहीं है इसलिए वो patent के दाइरे के बहार है उनको patent डेबल नहीं माना जाता इस देश अब get करार ने शर्थ बदल दी get करार की शर्थ यह होगई है कि सबी बीज अब पेटेंट के दाइरे में आ गए है पहले हमारे हाँ बीज होते थे discoveries पहले बीज होते थे सब discoveries अब पेटेंटेबिलिटी की दाइरे में आने के बाद बीजों को सरकार ने inventions जैसा मानना शुरू कर दिया है और खतरना किस्ति ये बना दी है कि discoveries और inventions बोथ आर पेटेंटेबल इन आवर कंट्री नाओ अन बेसिस अफ दिस गेट अग्रीमेंट ये गेट करार के आधार पर अब discoveries भी पेटेंटेबल हैं inventions भी पेटेंटेबल हैं तो seed और beet जो पहले पेटेंट के दाइरे के बाहर थे अब वो पेटेंट के दाइरे में आ गए जब बीजबूर्ट पेटेंट नहीं होता और बीजबूर्ट पेटेंट होता उसमें फरक क्या होता है मैं ये कुदारन से समझाता हूँ पेटेंट का माने होता है पूरा अधिकार उत्पादन करने का बेचने का और मुनाफ़ा कमाने का मैं आपको एक उधारंड से समझाता हूँ मेरे हाथ में एक पैन है अगर मैं ये कहता हूँ कि ये पैन पर मेरा पेटेंट है इसका मतलब ये है कि इस पैन को मैं ही बनाऊंगा और मैं ही बेचूंगा और मैं ही मुनाफ़ा कमाऊंगा दूसरी कोई कमपनी इस पैन को ना बना सकती है ना बेच सकती है ना मुनाफ़ा कमा सकती है अगर मैं यह कहता हूँ कि इस पैन पर मेरा पेटेंट नहीं है और किसी का भी patent नहीं है तो इसका मतलब यह है कि इस pen को कोई भी company बनाएगी कोई भी company बेचेगी कोई भी company मुनाफ़ा कमाएगी अगर इस pen पर patent नहीं है तो इस pen को बनाने वाली हजारों company होंगी और अगर इस pen पर patent है तो इसको बनाने वाली एक ही कमपनी होगी अब अगर हजारों कमपनी ये पैन बनाती है तो आप सोचो उन हजारों कमपनीों में आपस में प्रतियोगिता होती है कॉम्पटिशन होता है तो ये पैन सस्ते से सस्ता मिलेगा लेकिन कोई एक कमपनी अगर ये पैन बनाती है तो उसकी अकेले की मोनोपोली है अकेले का एक अधिकार है तो वो जितने चाहे उतने रुपए में बेजेगी और जितना चाहेगी उतना मुनाफ़ा इस पैन पर वो कमपनी कमाएगी अब हमारे याँ बीज के छेतर में ऐसा हो गया पहले ऐसा होता था कि हमारे शेतकरी समाज बीज बनाते थे और बीज से बीज हमारे याँ हजारों साल से बनता चला आया हमारे याँ परंपरा ऐसी रही है कि एक बार हमने शेती की शेती में बियारन डाला उस बियारन से उत्पन आया उस उत्पन में से थोड़ा बियारन हमने अगले साल की शेती के लिए रख लिया फिर उसको बियारन के रूप में डाला फिर उत्पन आया फिर तीसरे साल के लिए हमने बियारन उसमें से निकाल लिया फिर छोथे साल के लिए इस तरह से बियारंड से बियारंड 20 से बीज बनता था इसको सीड मल्टिप्लिकेशन कहा जाता है और ये भारत में हजारों साल पुराना है इस से शेती के हजारों बीज विक्सित हुए है आपको सुनके हरानी होगी भारत दुनिया में अकेला देश है जहां की शेती में एक लाख पचास हजार से जादा चावल के बियारंड रहे एक लाख पचास हजार बीज चावल के सीड्स एक लाख पचास है गेहूं के हजारों किसम इस देश में रहे कापुस के सेकड़ों किसम इस देश में रहे उस के सेकड़ों के समिस देश में रहे तो बीज में विविद्धता बहुत रही है और उस विविद्धता के आधार पर ये बीज बनते रहे और भारत में बिखते रहे अब हमारे यह क्या हो गया गेट करार की शर्त के बाद पेटेंट का दाइरा आगया बीज में अब व्यवस्ता ऐसी हो गई है कि कोई एक कमपनी बीज बनाएगी जितने साल उसका पेटेंट बीज पर रहेगा दूसरी कोई कमपनी वो बीज नहीं बनाएगी एक ही कमपनी का बीज है जो आपको खरीदना पड़ेगा और उपयोग करना पड़ेगा परिणाम क्या हुआ अमेरिका की बड़ी बड़ी बीज कमपनी आ गई एक अमेरिका की कमपनी आ गई उसका नाम है पाइनिहर दूसरी अमेरिका की कमपनी आ गई उसका नाम है सीजेंटा तीसरी अमेरिका की कमपनी आ गई एली लिली चौती एक यूरोप की कमपनी आ गई यूनी लीवर ऐसी बीसियों बड़ी-बड़ी मल्टिनेशनल कमपनी बीज के छेतर में आ गई और उन्होंने भारत के शेतकरी समाज के विक्सित किये हुए बीज को अमेरिका और यूरोप में पेटेंट करवाना शुरू कर दिया और उस पेटेंट की आधार पर भारत में धंदा शुरू कर दिया बहुत दुख होता है और अफसोस होता है मुझे कहते हुए कि भारत के 36 गड़ प्रांत में चावल का बियारंड जो हजारों साल से चलता आ रहा था उस पर अभी पेटेंट अमेरिका की सीजेंटा कमपनी का है इसी तरह से भारत के कापुस के बहुत सारे बियारंड जो हजारों साल से शेतकरी समाज में विक्सित किये उस पर अमेरिकन कमपनीों ने पेटेंट अप्लिकेशन दे रखें तो हमारे बियारंड और अब विदेशी कमपनीों के पेटेंट के दाइरे में इस पेटेंट के दाइरे का मतलब मैंने आप से का कि बीज पर अगर किसी कमपनी का 20 साल का पेटेंट है तो वो कमपनी बीस साल तक उस बीज को बेचेगी और बीस साल तक उस पर मुनाफ़ा वो कमाती रहेगी भारत का कोई भी शेतकरी अगर उस बीज को बनाकर बेचने की कोशिश करेगा तो वो अमेरिकन कमपनी उस शेतकरी के खिलाफ मुकदमा करेगी और शेतकरी को जेल में डाल दिया जाएगा उसको हतकड़ियां लगाई जाएगी और उसको नॉन बेलिबल ओफेंस डिकलेयर किया जाएगा अब सोचो मैं हजारों साल से एक बियारंड बनाता हूँ अपने शेत में बापरता हूँ उसी पर American Company ने पेटेंट ले लिया तो वो बियारंड का सारा कंट्रोल American Company के हाथ में चला गया मेरे हाथ में अब कुछ नहीं रह गया तो परिणाम क्या होगा शेतकरी समाज जो बीज से बीज बनाता था और बीज के उत्पादन में स्वावलंब भी होता था अब वो शेतकरी समाज का सारा स्वावलंबन खतम हो रहा है और वो सारा कासर अभी जब मल्टिनेशनल कंपनी के कंट्रोल में चला गया अब उसका परिणाम क्या हुआ जब मल्टिनेशनल कंपनी के कंट्रोल में बीज चला गया तो बीज का भाव बढ़ गया जो बीच पहले आपको 40, 50, 60 रुपए किलो मिल जाता था अब उच बीच की कीमत हो गई 10,000 रुपए किलो 15,000 रुपए किलो, 20,000 रुपए किलो, 25,000 रुपए किलो आप यहाँ पर कोई शेतकरी भाई हैं जो शायद कापुस करते होंगे आपने कापुस में एक बीच का नाम सुना होगा ना बीटी कॉटन, बीटी कॉटन, बीटी कॉटन यह बीटी कॉटन पेटेंटिट सीड है और इसी तरह से हमारी देश के बजार में आया परिणाम क्या हुआ? कि जो सामने रूप से कॉटन का बीच हमें मिलता था अभी वो 10 पट, 15 पट, 20 पट, 25 पट, 30 पट मेंगा हो गया बीटी कॉटन के नाम और अब यह जो मल्टिनेशनल बीच बीच बेचते हैं बीटी कॉटन का तो वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि कॉटन के बीच में जन्तू बहुत लगते हैं कीट बहुत लगते हैं हमने बीटी कॉटन ऐसा बीच बनाया जिसमें जन्तू ही नहीं लगेगा कीट ही नहीं लगेगा मतलब उस बीच को इतना जहरीला कर दिया कि उसमें कोई जन्तू और श्कीट नहीं आएगा और वो जहरीला भी जब आप शेत में डालेंगे और शेत में से उसका कौटन पन होगा और गलती से आपकी गाय और भैस उस खेत में चली गई तो वो तुरंट वहीं बैठ जाएगी और दो-तीन दिन के बाद वो वहीं मर जाएगी उठकर नहीं आ सकती मैं संपून भारत देश में प्रवास करता हूँ पिछले साल में हर्याना और पंजाब में एक महीनी के प्रवास पे था तो हर्याना में और पंजाब में मैंने दो जले देखे एक जलंदर जिला देखा पंजाब में और हर्याना में पानी पर जलंदर जिले के सैकडों गाओं में जहां बीटी कॉटन किसानों ने लगाया वो किसान मुझे अपना शेद दिखाने के लिए ले गए तो उन किसानों ने मुझे परीक्षन करके बताया एक शेत में मैं खड़ा था जलंदर से 30 किलो मीटर दूर एक गाउं में एक शेत करी आया उसने का देखो ये कितना जहरीला शेत बीज है बीटी कॉटन का फसल खड़ी हुई थी उस शेत में उसने मार मार के जबर जस्ती से एक भेंस को अंदर डाल दिया शेत में वो जान ही रही थी लेकिन धक्का दे दे के डाल दिया थोड़ी देर के बाद वो भेंस चलते चलते बैठ गई फिर वो मुझे भेंस के पास लेके गया भेंस को बैठने के बाद मैंने देखा उसकी गरधन टेड़ी हो गई गरदन टेडी हो गई तो उसने अब शेथ करी ने का अब ये उठेगी नहीं यहां से मैंने का क्यों उसने का अब ये गई हम रात को उसके घर में जाके सो गई सवेरे आके देखा तो भेंस बिलकुल बेहोश पड़ी थी और दूसरे दिन आके देखा तो वो भेंस मरी हुई थी वो शेतकरी ने का कि मेरे गाओं में सैकणों भेंसे ऐसे मरी है बीटी कॉटन के खेत में भेंस गुज गई जिंदा वापस नहीं लोटी बीटी कॉटन के शेत में अगर कोई गाय गुज गई जिन्दा वापस नहीं लोटी बकरी घुज गई जिन्दा वापस नहीं लोटी इतना खतरना कितना जहरीला बीज ये बीटी कॉटन के नाम पर सारे देश में भेजा गया शेतकरी को ये उल्लू बनाया मूर्ख बनाया कि इससे उत्पन जास्ती मिलेगा लेकिन शेतकरी को ये नहीं बताया कि जो उत्पन जास्ती मिलेगा वो जास्ती खर्चे के बाद मिलेगा पहले कॉटन उत्पन करने का जो खर्चा आता था उससे खर्चा आप दुपट और तीन पट हो गया तो खर्चा आपका दुपट और तीन पट करा दिया फिर उसके बाद उत्पन्द थोड़ा जास्ती मिला तो आप उस तरह से घाटे में ही रहे कोई फाइदा नहीं हुआ उसमें और जो जो शेतकरी ने बीटी कॉटन लगाया आंधर प्रदेश में पंजाब में, हर्याडा में पश्यमी उत्तर प्रदेश में, गुजरात में वो सब शेतकरी अभी रो रहे हैं और परेशान हो रहे हैं एक तो उनके जानवर भीमार हो रहे हैं दूसरा उनके शेतकी मिट्टी पहले से ज़्यादा तकलीफ हो गई है मराठी का एक शब्द इस्तेमाल करूँ तो मिट्टी नापीक होना शुरू हो गई ये डब्लू टियो के खत्रे हैं और धोके हैं हमारे देश अब कोई भी मल्टिनेशनल कंपनी आईगी कोई भी बीज लाएगी अब एक अमेरिकन कंपनी आ रहे है वो बीटी कौटन की तरह से बीटी ब्रिंजल लेके आ रही है बीटी बेंगन बेंगन को बीटी बना दिया अब बेंगन बजार में आएगा आप शेदकरी अपने गाउं में शेद में उसे लगाएंगे माटी आपकी नापीक होगी और वो बेंगन आपने गलती से खा लिया भाजी पाले के रूप में, सब्धी के रूप में, तो आपका शरीर भी नापिक हो जाए दुनिया के जिन देशों में बीटी ब्रिंजल को बेन किया गया, वहां के लोगों का कहना है, और बेग्यानिकों का कहना है कि जो जो देश में बीटी ब्रिंजल चला, नपुन सकता सबसे जादा बड़ी, लोगों ने जिसने भी खाया, नपुन सकता बड़ी, अब फिर तो एक तरफ शेतकरी समाज को तकलीफ, हमारी माटी को नापीक बनाने की साजिश या शड़यन्द और दूसरी तरफ शेतका जो उत्पन बढ़े, उससे भी जादा उसका खर्चा बढ़े, हमारे देश में ये चल रहा है 1995 के आंकड़े बताता हूँ, 1994 दिसंबर तक हमारे देश में 50 किलो यूरिया, 50 किलो यूरिया था 70 रुपए का 70 रुपीज पर बैग, 50 किलो का यूरिया का बैग 70 रुपए का डबलू टियो आने के बाद, हमारे देश की सरकार ने, डायरेक्ट और इंडायरेक्ट दोनों सब्सिडीज को कट करने का जो प्रयास किया, शेतकरी समाज की यूरिया डियपी की सब्सिडीज भी कम होई, शेतकरी समाज के लिए तो अब वही यूरिया, 70 रुपए का जो 50 किलो था, अब 270-275 रुपए का 50 किलो है, 2009 में तो यूरिया का भाव बढ़ गया, कम से कम, कम से कम अगर आप 70 रुपए का 140 में लो, दो पट हो और 70 रुपए का आप अगर 180 में लेते हो, तीन पट हो गया 70 रुपए का अगर आप 250, 260, 270 में लेते हो, चार पट, तो चार पट यूरिया का भाव बढ़ा दिया, सरकार ने, WTO की कंडिशन से फिर D.A.P. का भाव उससे भी जादा हो गया, D.A.P. तो करीब 8-9 पट महंगा हो गया जब WTO लागू हुआ था हमारे देश में, तो एक लीटर डीजल था, 70 रुपए 35 पैसे का, अब एक लीटर डीजल है, 35 रुपए का बने डीजल का भाव दुपट हो गया, WTO के आने के बाद, अब शेतकरी जो सबसे जादा वापरता है वो यूरिया, दूसरे नंबर पर D.A.P. तीसरे नंबर पर डीजल, तो यूरिया, D.A.P. डीजल जो शेतकरी का सबसे जास्ती खर्चा है, वही 4 पट, 8 से 10 पट और यूरिया, D.A.P. महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया, तो शेती का उत्पन्न खर्चा जादा हो गया, लागत खर्च जादा हो गया, कॉस्ट और प्रडक्शन जादा हो गया, और अंतरश्टी बजार से सस्ती शेती विस्तुएं आने लगी, मैंने आप से का WTO की पहले ऐसी थी, मैंने पहले WTO नहीं था, तो बाहर से आने वाले शेत उत्पन्न पर हम टेक्स लगा के उसको महंगा बनाते थे, अब WTO की शर्तों के बाद बाहर से आने वाले शेती के उत्पन्न पर जास्ती टेक्स नहीं लगा सकते, वो जास्ती महंगा नहीं हो सकता, वो सस्ता के बजार में बिकता है तो भारत के शेतकरी का शेतुत्मन महेंगा और बाहर से आने वाले शेतकरी अमेरिका यूरोप के शेतकरी का शेतुत्मन सस्ता तो सस्ता शेतुत्मन भारत के बजार में आके जादा बिकेगा तो शेतकरी अपने का उत्पन कम बिकेगा तो वही पुत्पन कम बिकने से शेती का जो लागत, शेती का जो विकासदर है, जो डबलू टियो आने के पहले 4.8 टका था, अब वो विकासदर 4 टके से भी कम है, 2009 तक आते आते वो 3 टका रह जाएगा, माने शेतकरी समाज और जादा गरीब, गरीब, गरीब और गरीब होता चला जा तो आप बुलेंगे, अब क्या करना चाहिए? तो मैं मेरे व्याख्यान के अंत मिए ही आप से कहना चाहता हूं, कि सारे शेतकरी समाज को मिलकर अभी दो काम करने चाहिए पहला काम तो यह करना चाहिए कि जो सरकारों ने WTO agreement किया जिन सरकारों ने WTO की शर्तों को हमारे शेतकरी समाज पर लाद दिया, ऐसी सरकारों को सबक सिखाना चाहिए ऐसे नेताओं को, ऐसे पुढ़ारियों को सबक सिकाना चाहिए जिन्होंने WTO इस देश के ऊपर थोप दिया और इस देश के शेतकरी को मरने के लिए इस्तिती में डाल दिया आत्मत्या करने की इस्तिती में डाल दिया ये सोची आप कितनी विडंबना है कि लोगों का पेट भरने वाला शेतकरी खुद भूका रह जाए और आत्मत्या करने के लिए मजबूर हो जाए सारे देश का पेट भरने वाला शेतकरी खुद भूका रहे और आत्मत्या करने के लिए मजबूर हो बिवश हो ये कितनी बड़ी विडंबना है जो इस देश की आजादी के 60 साल में हमको देखनी पड़ रही है ये उस देश में देखनी पड़ रही है जिस देश में शेती की प्रधानता हमेशा से रही है ये उस देश में देखनी पड़ रही है जहां के प्रधान मंत्रियों ने जै जवान जै किसान का नारा दिया है उस देश के किसानों को आत्मत्या करने ही पड़ रहे है तो अभी तो दोईद काम हैं जो कर सकते हैं आप और उसको रास्ते को ठीक कर सकते हैं बदल सकते हैं इन परिस्टियों को पहला तो हमारी सरकारों के उपर दवाओ बनाना कि ये जो डव्लू टियो एग्रिमेंट है ये जो गेट करार है या तो इसकी शर्तों को बदलो नहीं तो गेट करार को रद्द करो हमें ये नहीं चाहिए अगर इसकी शर्तें नहीं बदलती हैं तो जिन शर्तों पर गेट करा की जरूरत है और बड़े अंदोलनद वो कौन करेगा वो आप सब मिलकर शेतकरी समाज के लोग ही करेंगे हम सब उसमें सहयोग करेंगे हम सब उसमें सहभागी बनाइगे तो शेतकरी समाज के बीच में से ये आवाज आनी चाहिए कि डबलू टियो हमें अकेले पढ़ जाएंगे, अलग थलग हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपको महीती के लिए बताता हूँ, गेट करार एक multilateral agreement है, बहुपक्षी है समझोता है, जिसमें बहुत सारे देशों के साथ मिलकर एक साथ व्यापार किया जाता है, दूसरा व्यापार का और एक रास्ता है दुनिया में, एक तो व्यापार होता है, वो multilateral है, वो उपक्षी है, एक तो व्यापार होता है, वो bilateral है, दुपक्षी है, तो हम multilateral व्यापार नहीं करेंगे, bilateral करेंगे, इसमें तकलीफ क्या है, और हमारा बाइलेटरल व्यापार मल्टी लेटरल से ज़्यादा अच्छा होगा दुपक्षिये समझोते करेंगे एक-एक देश के साथ समझोते करके व्यापार करेंगे कैसे होगा मान लीजे हमारे देश में बहुत जास्ती मातरा में चाय उत्पन होती है, कौफी उत्पन होती है और यूरोप के देशों में चाय और कौफी की बहुत ज़्यादा जरूरत है लेकिन उनकी आँ उत्पन नहीं होती है तो हमारी चाय कौफी का व्यापार हम यूरोप के देशों के साथ दुपक्षी इस तर पर करेंगे और उसमें हमारा रेट फिक्स करेंगे ना कि उनके रेट पर बेचेंगे क्योंकि हमें गरज नहीं है उन्हें गरज है हमारी चाई और कॉफी की अगर यूरोप के देशों को भारत की चाय कॉफी पीने को नहीं मिलेगी तो वो मर जाएंगे क्योंकि ठंडी इतनी जादा है उस देश में कि उनका ब्लड प्रेशर इतना लो हो जाता है और उसमें मृत्यू की संभावना सबसे तीवर हो जाती है इसी तरह से और एक उधारन देता हूं तिलहन हमारे देश में सबसे अच्छी क्वालिटी का है पूरी दुनिया में इतना अच्छा तिल जो भारत में होता कहीं नहीं होता और सारे अरब देशों में तिल का तेल खाने की परंपरा है तिल का तेल खाते हैं, खजूर का तेल खाते हैं, नारियल का तेल खाते हैं तो जिन देशों को तिल का तेल चाहिए और हमारे पास तिल बहुत अधिक मात्रा में हो तो हम भाव तै करके दुपक्षिय आधार पर समझोता करके वो तेल बेचेंगे उसमें भाव भी अच्छा मिलेगा और हमारी इज़त और सम्मान भी जादा बढ़ेगा दुनिया तो मेरा ये कहना है कि मल्टी लेटरल व्यापार का जो समझोता डबलू टियो है इसको खतम करके बाईलेटरल तरीके से दुपक्षिय तरीके से हम व्यापार के समझोते कर सकते हैं और एक-एक देश के साथ एक-एक समझोता करके हमारी वस्तों को ज़्याद अच्छे बाव पर बेच सकते तो हमको डबलू टियो की तो वैसे कोई जरूरत नहीं है हम दुपक्षिय आदार पर वैपार दुनिया में कर सकते हैं और दूसरी जानकारी अगर डबलू टियो हम खतम करा देते हैं तो भारत के बजार में क्या फाइदा होगा बर्मा की दाल बिकना बंद हो जाएगी भारत के बजार अमेरिका का सेफ बिकना बंद हो जाएगा नियूजिलेंड का केला बिकना बंद हो जाएगा अमेरिका की कापुस आना बिकना बंद हो जाएगी यहाँ पर कनाडा का गेहूं आकर बिकना बंद हो जाएगा आस्ट्रेलिया का गेहूं आकर नहीं बिकेगा माने परदेशी शेती वस्तुओं भारत के बजार में बिकना कम हो जाएगी परिणाम क्या होगा भारत के शेद बजार में भारत की स्वदेशी वस्तूओं की डिमांड बढ़ जाएगी और जैसे ही स्वदेशी वस्तूओं की डिमांड बढ़ेगी तो स्वदेशी वस्तूओं की कीमतیں बढ़ जाएगी और शेदकरी समाज को जास्ती लाव में लेगा मैंने एक सीधा सा हिसाब निकाला कि आज अगर हम WTO को कैंसिल कर दें और विदेश का कापुस भारत के शेती में आकर विकना बंद हो जाए भारत के शेत बजार में भारत के मार्केट में विदेशी कापुस ना विके तो अभी विधर्व के शेतकरी का कापुस पाँच से सवा पाँच हजार रुपए कुंटल का भाव आराम से हो जाएगा अभी आज की तारी विदेशी कापुस जैसे ही खतम होगा भारत के बजार से देशी कापुस को पाँच सवा पाँच हजार रुपए कुंटल का भाव सीधे हो जाता है विदेशी गेहूं अगर भारत के बजार में आकर बिकना बंद हो जाए तो देशी गेहूं को भाव वैसे ही 2000 रुपए कुंटल हो जाता है जो अभी 1100 रुपए कुंटल भी नहीं विदेशी चावल अगर आकर बिकना बंद हो जाए फिलिपीन्स का चावल यहां नाबिके तो भारत के चावल का भाव 1400 से 1500 रुपे कुंटल सीधे हो जाता है दुपट भाव हो जाता है यहूं का भाव दुपट, चावल का भाव दुपट आपके कापुस का भाव दुपट आपका जो केला है उसका भाव दुपट, सफरचन का भाव दुपट आपकी जो भी शेत वस्तुएं हैं वो दुपट से तीन पट भाव पर तो आज हो जाएंगी अगर विदेश से आने वाली वस्तुओं को बंद कर दिया जाए इस देशु और विदेशी शेत वस्तुओं को जैसे ही हम बंद करेंगे तो भारत के शेत करी की वस्तुओं महंगी हो जाएंगी वो एक बात होगी और दूसरी बात ही होगी कि भारत के शेत करी को जब ज़्यादा भाव मिलने लगेगा तो वो शेती अपने आप उस दिशा में करना जादा शुरू करेगा अगर कापुस को पांच अजार रुपए कुंटल भाव हो जाए अपने आप कापुस उत्पन करने का छेतरफल बढ़ जाएगा इस देश अगर गेहूं को भाव दो डाही अजार रुपए कुंटल हो जाए गेहूं जादा करना अपने आप शुरू कर देंगे शेत करी अगर चावल को भाव जादा हो गया तो चावल जादा अपने आप ही शुरू हो जाएगा तिलहन को भाव जादा हो जाए, दलहन को भाव जादा हो जाए, दलहन का छेत्रवल बढ़ता है, तिलहन का छेत्रवल बढ़ता है, ये सरकार ने कई बार इस्टडी कराई है, कि एक से दो प्रतिशत भाव में जब बढ़ोतरी होती है, तो एक कोटी हेक्टेर जादा शेती हो ने लगती अगर 8 से 10 प्रतिशत भाव जादा हो जाए तो आप सोचो कितने कोटी हेक्टेर जास्ती शेती इस देश में होने लगती तो शेती जास्ती होती है छेत्रफल जादा होता है शेती का और जादा लोगों को उसमें रोजगार मिलता है और एक तीसरा फादा होता है अगर डबलूटीओ की शर्तों को हम रद्द कर दें और हिंदुस्तान की सरकार ये तै करें और हम उनको दबाव डालें कि 1995 में जब आपने डबलूटीओ लागों किया था उस समय शेती का जो लागत खर्च था उसी लागत खर्च पर शेती को ले जाकर फिक्स कर दो तो यूरिया आपको फिर से 70 रुपए का 50 किलो मिलता है डीए पी आपको बड़े आराम से बहुत आराम से 8 से 10 रुपए का 1 किलो मिल जाता है जो इस समय 22 से 25 रुपए किलो है यूरिया डियपी का भाव चार पट सस्ता होता है डियपी का भाव आट से दस पट सस्ता होता है डीजल पेटरोल का भाव कम से कम दो पट सस्ता होता है तो ये सब सीज़ें सस्ती होती है यूरिया सस्ता, डियपी सस्ता, सुपर फॉस्पेट सस्ता, फिर डीजल सस्ता तो शेती का लागत खर्च कम होता है लागत खर्च कम होता है और बाजार में कीमत जास्ती मिलती है तो किसानों को दोहरा फाइदा होता है दो तरफ से प्रॉफिट होता है एक तो बड़े हुए कीमत पर माल बेचना वो एक फाइदा और दूसरा लागत और खर्च लगाता है कम हो जाना दूसरा फाइदा और हमारे देश में और सारी दुनिया में ये मानगा जाता है कि खर्चा जितना कम होता है आमंदनी उतनी ही बढ़ती जाती है शेतकरी समाज का खर्चा जितना कम होगा आमंदनी उतनी ही बढ़ती जाएगी तो WTO करार को रद करने से इतने सारे फाइदे हमारे शेतकरी समाज को होते और मेरा मानना है कि कापुस पांच हजार रुपए कुंटल गेहूं भाई हजार रुपए कुंटल और चावल डेड़ दो हजार रुपए कुंटल बिकने लगे और हर शेतवस्तु का उत्पन आधा खर्चा कम हो जाए और माल का भाव दुपट बढ़ जाए सब शेतकरी श्रीमंत होते जाएं एक भी शेतकरी आत्मत्या करने के लिए मजबूर ना होए इस देश ये एक तरीका है दूसरा एक तरीका है कि अगर डवलूटियों कैंसल नहीं होता भारत सरकार उसको लागू रखती है और वारत सरकार कहती है कि हम तो इसको कैंसल नहीं करेंगे तब आप शेतकरी समाज मिलकर एक फैसला करो कि हम हैसे पुढ़ारियों को संसद में और विधान सवा में चुनकर भेजेंगे जो इस डबलू टियों को कैंसल करने की बात करेंगे जो पुढ़ारी जो नेता डबलूटियों की खिलाफत नहीं करते जो डबलूटियों को रद्द करने की बात नहीं करते उन सब पुढ़ारियों को इस बार के चुनाओं में सबक सिखाएंगे आप एक ही बात ते कर लो उसके बाद सब ठीक हो जाएगा इस देश आप जानते हैं हमारे देश में चौसत कोटी बोट है चौसत कोटी मतदान करने वाले नागरिक है अब चौसत कोटी मतदान करने वाले नागरिकों में असी टका नागरिक शेतकरी समाज के है असी टका अगर यह 80 टका शेतकरी समाज के नागर curriculum के तया कर लें कि हम मतदान उसी पुढ़ारी को करेंगे उसी नेता को मतदान देंगे जो WTO को रद कराएगा और WTO का रद कराने का माने शेतकरी समाज की समृढ़ी और समपत्ति को दुपट बनाना, तीन पट बनाना तो जो शेतकरी समाज को समरुदुशाली बनाएगा दुपट और तीन पट और WTO को रद्ध कराएगा ऐसे पुढ़ारी को वोट करेंगे ऐसे पुढ़ारी को मत देंगे तो आप देखलो, अगली बार की लोक सभा बदल जाएगी अगली सभार की विदान सभा बदल जाएगी पूरी तस्वीर बदल जाएगी आप बोलेंगे ऐसे पुढारी आएंगे कहां से आपके बीच में से आएंगे ये मंच में हमारे रवी भाई राना बैठे है हम सब लोग इनको कह रहे हैं कि आप तैयारी करो और तैयारी करो गंबीरता से तैयारी करो विदान सभा में जाओ नहीं तो लोक सभा में जाओ और अपने जैसे साड़े 300 खासदारों को लोक सभा में लेके जाओ और अपने जैसे 480 आमदारों को लिए विधान सवा में लेके जाओ यह रवीर अटा एक हैं, इनके जैसे चारसोगि आमदार नहीं मिलेंगे पूरे महाराश्ट में, खूब मिलेंगे जो बेईमान नहीं है जो चोर नहीं है, लमपत नहीं है, उचक्प्के नहीं है, शराबी कभी की नहीं जेल कभी गए नहीं पुलिस के अपराद में उनका कोई रिकॉर्ड नहीं तो ऐसे इमानदार स्वक्ष छवी वाले लोग 480 हमको चाहिए पूरे महाराष्ट की लोकसंग क्या है 10 कोटी की 10 कोटी में 480 नहीं मिलेंगे जरूर मिलेंगे बस समय करना क्या है कि यह रवी राणा हुए ऐसे 499 और इकटे करके एक साथ इनको विदान सवा में बेज देना तो आप बोलेंगे फिर क्या होगा महाराष्ट की विदान सवा में अगर 480 आमदार ऐसे जाते हैं जो गैट करार का विरोध करते हैं और एक विदान सवा इस गैट करार को रद कर दे तो भारत सरकार की ताकत नहीं है जो पूरे देश पर उसको लागू कर दे क्योंकि यह सम्विदान हमारा ऐसा कहता है हमारे सम्विदान में बिल्कुल इस पश्ट लिखा हुआ है कि भारत की विदान सवाओं ने अगर गैट करार को अमान ने किया रद किया कैंसिल किया तो सरकार लागू नहीं करा सकती क्योंकि भारत एक फेडरल इस्टेट है संगिय राज्य है जिसमें बिदान सवाओं की वी ताकत लोकसवा के बराबर है तो अभी तो लोकसवा का चुनाओ आ रहा है दो महीने के बाद तो दो महीने के बाद लोकसवा का चुनाओ आएगा और आपके मतदान संग से मतदार संगसे जो भी व्यक्ति खासदार है उसको आप सीधे सवाल पूछोग देखो भाई, 13 साल से ये गैट करार हमारे देश में आया आपने गैट करार को रद करने के लिए पिछले 13 साल में क्या किया और आने वाले 5 साल में आप क्या करेंगे तब ही हमारा वोट आपको मिलेगा, जिस दिन आपने वोट को गैट करार के सवाल से जोड दिया उसी दिन खासदारों को जख मार के कहना पड़ेगा कि हाँ हम गैट करार को रद करेंगे, अगर तुम को रद करोगे, तो इस ताम पेपर पर लिखे दो पूरे पबलिक के सामने घोशना करो कि मैं लोग सवा में जाने के बाद गैट करार को रद कराने के लिए काम करूँगा और अगर तुमने नहीं कराया तो तुमको वापस बुला के किसी दूसरे को बेजेंगे हम गैट करार को रद कराने के लिए ये नहीं कि पांच साल तुमको चुनकर बेज दिया तो पांच साल हम चुप बैठ जाएंगे तुमने अगर काम नहीं किया तो तुमको वापस बुलाएंगे, दूसरे को बेज देंगे, तीसरे को तो गेट करार को रद्द कराने वाले खासदार चाहिए लोग सवा में गेट करार को रद्द कराने वाले आमदार चाहिए विधान सवा में और अब के बार के चुनाओं में आप इस बात का ध्यान रखिए कि जो लोग गेट करार का विरोध करते हैं जो मल्टिनेशनल का विरोध करते हैं जो विदेशी कमपनियों का विरोध करते हैं भारत के शेतकरी समाज को समरुद बनाना चाहते हैं शेती को संपन बनाना चाहते हैं उन्हीं को वोट करिए और मेरा आपको हाथ जोड़ करने वेदन है कि वोट करते समय पक्ष को ध्यान में मत रखिए व्यक्ति को ध्यान में रखिए क्योंकि पक्ष कई बार बेईमान हो जाते है हम पक्षों को एक बात के लिए चुनकर भेजते हैं कि इस काम को करने के लिए जा रहे हैं जब वो वहां पहुंच जाते कहते हैं यह नहीं हो सकता, कुछ और बताओ, यह नहीं हो सकता, कुछ और बताओ, फिर वो अपने मूल मुद्दे सब भूल जाते हैं, फालतू फालतू काम करना शुरू कर देते हैं, इसलिए पक्षों को वोट मत करिए, व्यक्तियों को वोट करिए, कोई बहुत अच्छा कामदार है कोई बहुत अच्छा खासदार है लेकिन उसका पक्ष खराब है तो भी आप उस आमदार और खासदार को वोट करिए क्योंकि पक्ष को आपने अगर वोट किया तो पक्ष तो नागनात और सांपनात है दोनों ही डसेंगे चाहे जिससे डस वालो अपने आप आज़ादी के 60 साल में यही हुआ है इसलिए व्यक्तियों को चुने और व्यक्तियों को चुनते समय उनकी कुछ विशेशता हैं जो ध्यान में रखिये कि वो व्यक्ति कितना इमानदार है कितना चरित्रवान है रात को रोज दारू पीके तो नहीं सोता है रात को कोई खराब काम तो नहीं करता है गलत काम तो नहीं करता है परिस्तरी गमन तो नहीं करता परवेश्या गमन तो नहीं करता ऐसी बातों को चुनकर अगर आप ध्यान देंगे तो अच्छे लोग चुनकर जाएंगे और अच्छे लोग हमेशा अच्छे ही काम करते हैं ब आप निकल था पिछले वाले का ऐसा चुनाव बन कर देजे और स्वामी राम देव जी ने अभी भारत स्वाविमान करके घविहान शुरू किया है उसका तो ये मुद्दा है इमानदार चरित्रवान पारदर्शी साहसी पराक्रमी ये पांच सूत्रे हैं इमानदार साहसी पराक्रमी और पारदर्शी ऐसे गुण जिसमें भी हैं वो सब को चुनवा कर संसद में भेजना लोगसवा में विदान सवा में भेजना इसके लिए भारत स्वाविमान मंच बना दिया अभयान शुरू कर दिया होना मैं उसी अभयान का एक कारी करने वाला व्यक्ति हूँ आव्मारे रवी बाय रणा भी उस अभयान के साथ जुड़े हुए हैं यहां बहुत सारे जो पतंजली योग समिती के कारी करता बैठे होंगे वो भी उस अभयान की अंग है तो इस अभयान को लेकर दो साल स्वामी रा कि उसके आदार पर आप करिए और ये बात कहने के लिए सौयम रामदेव जी जारे जारे वाले हैं 600 जलों में जाने वाला हूं और ऐसे दूसरे भी सादूसंत जाने वाले हैं 600 जलों आपको सुनकर हैरानी होगी श्री श्री रवी शंकर जी उनका पत्र आ गया कि हम आपके साथ इस पूरे अभियान में हैं हमारे देश के महामंडलेश्वर बहुत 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 पूजनी सत्यमित्रानन जी गिरी वो परसों हमारे साथ थे हरिद्वार में एक-एक कोटी से ज़्यादा फॉलोवर हैं एक-एक कोटी से ज़्यादा जिनके फॉलोवर हैं ऐसे पंदर असन एक साथ भारत के 600 जिलों का प्रवास शुरू करने जा रहे हैं अगले दो साल और ये प्रवास इसी बात के लिए है कि हमको गेट करार नहीं चाहिए, मल्टी नैशनल नहीं चाहिए डबलू टियो नहीं चाहिए विदेशी करन जो हो रहा है इस देश का वो नहीं चाहिए कर्ज बाजारी जो बढ़ रही है शेतकरी समाज की और देश की वो नहीं चाहिए तो इन सब बातों को लेकर जब सादू संत निकल रहे हैं समाज में तो आप जान लीजे परिवर्तन तो अब होगा इस देश में क्योंकि जब भी भारत का सन्यासी और सादू निकला है तो उसने देश और समाज को बदला है ये हमारा हजारों साल का इतिहास है सादू समाज संत समाज जब भी निकला है समाज उसके पीछे चला है और हमारे यहां की राजनेतिक व्यवस्था तो हमेशा संत समाज के नीचे रही है संत समाज उपर रहा है राज व्यवस्था हमेशा उसके नीचे रही है संत समाज के आशीरवाद से हमारे यां राजा काम करते रहे हैं आपको मालूम है भारत के महान-महान राजा चंद्रुगुप्त विक्रमा दिते हर्श वर्धन समराट अशोक समुद्रुगुप्त ये जितने बड़े महान-महान चकरवर्ती समराट हुए इन सबका नियम था कि दरवार में अगर कोई सादू आ गया तो ये राजा अपना सिंगासन छोड़ता था और सादू सिंगासन पर बैठता मतलब सादू के लिए सन्यासी के लिए सिंगासन खाली है राजा उसके चरणों में बैठता था इसका मतलब ये है कि सादू समाज संत समाज और धर्म सत्ता हमारी राज सत्ता को निर्देशित करती थी तो जब तक भारत की धर्म सत्ता राज सत्ता को निर्देशित करती थी तब तक भारत सोनी की चुडिया था चंद्रगुप्त का समय देख लो भारत सोनी की चुडिया था समुद्र गुप्त का समय देख लो भारत सोने की चुड़िया था हर्श वर्दन का समय देख लो भारत सोने की चुड़िया था समरा टशोक का समय देख लो भारत सोने की चुड़िया था जब जब धर्म सत्ता उपर रही है राज सत्ता नीचे रही है भारत सोनी की चुड़िया रहा लेकिन जब विदेशियों का हमला हुआ और विदेशियों ने आकर यहाँ पर सामराजी स्थापित कर लिया तो धर्म सत्ता पीछे चली गई राज सत्ता उपर आगई तब से भारत नीचे रहसातल में गिरता ही जारा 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 और इतना गिर गया है कि अब उठने के लिए लोगों को भरोसा खतम हो गया है कि यह देश फिर से बड़ी हो गए अब फिर से धर्मसत्ता आगे आ रही है स्वामी रामदेव जी धर्मसत्ता के प्रतीक है स्वामी सत्यमित्रानंद गिरी जी धर्मसत्ता के प्रतीक है महाम अंडलेशवर जितने इस देश में है धर्मसत्ता के प्रतीक है हमारे देश के जितने भी ऐसे महान महान मुरारी बापू धर्मसत्ता के प्रतीक है आसराम बापू धर्मसत्ता के प्रतीक है तो ये धर्मसत्ता के प्रतीक ऐसे बड़े सादू, पुरुष, सन्यासी सब एक साथ इकटे हो रहे हैं तीन अप्रेल को हरिदवार में एक बड़ा सम्मिलन होने जा रहा है उसमें गोशना होने जा रही है उस सम्मिलन के बाद ये गोशना होगी और सारे देश में इन सादू संतों के प्रवाज शुरू हो जाएंगे अगले दो तीन वर्षों में आप देखेंगे नए नए लोग निकल कर आएंगे नए नए पुढ़ारी निकल कर आएंगे नए नए खासदा निकलेंगे नए नए आमदार निकलेंगे जो इन सादू संतों के आशिरवाज से संसद और विदान सबाओं में जाएंगे और देश की व्यवस्था परिवर्तन करने का काम शुरू हो जाएगा तो मैं आपको ये व्यवस्था परिवर्तन के काम के लिए निमंत्रा देने आया आपको निवेधन करने आया आप भी इस अभियान में जुड़ जाईए शامिल हो जाईए बारत स्वाविमान का जो अभियान शुरू हो रहा है आप भी इसके सक्रिय सद्स से बन जाएए इसके सद्स से बनने के लिए जो भी माहिती है वो आपको यहां पतंजली योग समिती के लोग दे देंगे रविवा इराना भी आपको माहिती देंगे उसके माहिती पत्रक हैं वो आप ले जाकर ध्यान से पढ़ लीजे माहिती पत्रक भरकर आप उनको जमा कर दीजे जमा करके आप भी हमारे साथ सबस्य हो जाएंगे फिर आप भी इस जिम्मेदारी में आ जाएंगे और आप भी इस काम को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ कंदे से कंदा मिला कर इस लड़ाई को लड़ेंगे और इस लड़ाई को जीतेंगे मैं ये कहते हुए मेरा व्याख्यान समाप्त कर रहा हूँ कि इस डबलू टियो के खिलाफ की लड़ाई को मल्टी नैशनल के खिलाफ की लड़ाई को हम लड़ेंगे और जीतेंगे लड़ेंगे और जीतेंगे लड़ेंगे और जीतेंगे आप सभी का आवार बहुत धन्यवाद